हेलो डियर फ्रेंड्स, बेलकम तू अबर चैनल, ग्रीस आर्किटेक्चर, कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अठारे फिट वाई, साथ फिट प्लाट साइज प्लानिंग के बारे में, फ फिट का इस पेस हमने छोड़ रखा है, जो कि हमारा गार्डन के लिए रहेगा, यहां हमारा गार्डन बन जाएगा, यहां से हमारी एंट्री होती है, जैसे ही आप गर के अंदर एंट्री करते हैं, एंट्री करते ही हमने पार्किंग एरिया और इस्टियर केस दिया हुआ ह यह हमारा 9 फिट वाई 16 फिट चैंच का पार्किंग एरिया रहेगा, यहां आप कोई सी भी कार आसानी से पार्क कर सकते हैं, यहां से हमारा स्टेरकेस फास्ट फ्लोर के लिए जाएगा और यह हमारा यू टाइप स्टेरकेस रहेगा, तीन फिट चैंच ओड़ा यह हमारा स्टेरकेस रहेगा, यहां से आप एंट्री करेंगे घर के अंदर, तो एंट्री करते ही, यहां हमने बड़ा सा लोबी एरिया दिया है, जिसका साइज 12 फिट, साड़े 10 इंच वाई 16 फिट, साड़े 7 इंच रहेगा, जिसमें यह हमने यह बाधरूम बलान क्या हूआ, चार्फिट वाई 6 फिट का, और इस तरफ यह बीच में हमारा OTS रहेगा, चार फिट चार इच्वई 5 पिट साड़े 10 इंच का, और इस तरफ हमने लहाटरिन पलान क्या हूआ है, चार फिट वाई 6 फिट का, इसका वेंटिलेशन पार च्वाइच इन चावाई 14 फित का और से नमारा बेड यह हमारा बादरोम रहेगा और यह हमारा टीवी यूनिट रहेगा बैडरूम से पीछे जाने के लिए यह मने गेट दे रखा है यह हमारा ओटियास एरिया रहेगा आठ टेइंपल रहेगा यहां से एंट्री करेंगे आप दूसरे बैडरूम में यह हमारा आट फिट साड़े पांच इंच वाई 14 फिट का दूसरा बैडरूम रहेगा जिसमें यह हमारा बैड यह टीवी जिनेट और यह हमारा बाडरोब रहेगा यहां बिंडो रहेगा वेंटिलेशन के लिए आप OTS में जाने के लिए गेट भी दे सकते हैं और यहां अटेच यह हमारा टॉलेट रहेगा जो कि चार फिट वाई 6 फिट का रहेगा बैडूम से अटेच रहेगा और इस टॉलेट का वेंटिलेशन OTS के करप रहेगा तो फ्रेंड्स यह था हमारा 18 फिट वाई 60 फिट का सांदर नक्सा आपके लिए नक्सा कैसा लगा आप अमें कमेंट बख समय बता सकते हैं और आप अपने घर का नक्सा अपने एकोर्डिंग कम से कम फीसमें हमसे डेजान कर वाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप अमें कॉल कर सकते हैं Thank you 4 watching मिटे नेक्सज वीडियो में तब तक के ल